हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारी इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में, जिसका नाम है एस SOL Solutions। मैं चंदन कुमार हाजिर हूँ आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। सो गाइस, आज की इस नई वीडियो में हम बात करेंगे उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं और वो अपने एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो सोल के स्टूडेंट्स हैं, चाहे वो एन सी वेब के स्टूडेंट्स हैं या दिल्ली यूनिवर्सिटी में किसी भी रेगुलर कॉलेज में पढ़ते हैं। अगर वे फोर्थ सेमेस्टर में हैं, उन सभी के पास में हिस्ट्री का सब्जेक्ट है और उनके पास में बीए प्रोग्राम का कोर्स है, तो आज की नई वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट रहेगी। आज हम बात करेंगे आप सभी के एक question paper की। यहाँ पर आप टाइम ड्यूरेशन साढ़े तीन घंटे देख रहे हैं, लेकिन आपको पेपर में ओनली तीन घंटे ही मिलेगा। ये एक अलग पेपर था जिसके अंदर स्टूडेंट्स को मिला था, बट आप सभी ये देख पाएंगे इस वीडियो से कि किस तरीके का क्वेश्चन आता है आप सभी के पेपर में और कैसे आप सभी को एग्जाम्स की तैयारी करके जानी है। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए आज की अपनी इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, 75 मार्क्स का आपका पेपर आएगा। पेपर में आप सभी को कितने क्वेश्चन करने हैं ये आप सभी को यहाँ पर क्लियरली लिखा होता है। जैसे यहाँ पर 5 क्वेश्चन करने हैं। आपने कई वीडियोस देखी होगी जिसके अंदर मैंने आप लोगों को 4 क्वेश्चन के बारे में भी बताया है। तो इस पेपर में आप सभी को 5 क्वेश्चन करने हैं और इमीडिएटली आपको सबसे पहले क्या करना होगा, अपना रोल नंबर लिखना होगा। जैसे कि यहाँ पर आपका जो भी रोल नंबर ए बी सी डी या वैसे तो नंबरिंग में होगा 1 2 3 जो भी आपका होगा आपको वो लिखना है। पेपर आप सभी या तो इंग्लिश लैंग्वेज में या हिंदी लैंग्वेज में किसी में भी आप सभी लिखेंगे और यही इंस्ट्रक्शंस या यही निर्देश जो है आप सभी के लिए हिंदी में लिखी हुई है। चलिए हम पेपर पे आते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। यहाँ पर लिखा हुआ है 18वीं सदी की भारतीय सामाजिक आर्थिक दशा का वर्णन कीजिए। देखो, एक तो सामाजिक और एक आर्थिक दोनों दशा का वर्णन करना है। कभी की बात है 18वीं शताब्दी। सबसे पहली बात तो आपको ये पता होनी चाहिए, 18वीं सदी और बोल दे या शताब्दी बोल दे तो ये एक ही बात होती है। शताब्दी लिखा हुआ आ जाए, सदी लिखा जाए तो एक ही बात होती है। और ये कितने वर्षों की होती है, तो ये 100 वर्ष की होती है, 100 वर्ष की होती है एक शताब्दी। और जब 18वीं शताब्दी की बात होती है तो सन 1800 से, अ, 1700 से 1800 इसकी बात हम कर रहे हैं यहाँ पर। तो इस समय भारत का समाज कैसा था, तो इस समय भारतीय समाज में देखेंगे तो यहाँ पर विभिन्न राजवंशों का ज़्यादातर यहाँ पर क्या था, राजवंशों का शासन था। लेकिन हम यहाँ पर एक और चीज़ देखते हैं कि अंग्रेज़ों के द्वारा यहाँ पर सत्ता का नियंत्रण धीरे-धीरे बंगाल में होने लगा था। आप सभी को पता होगा, आप सभी ने ज़रूर पढ़ा होगा, सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध और सत्रह सौ बासठ में आप सभी का बक्सर का युद्ध। ये दो युद्ध क्या है, अंग्रेजों अधिकारियों ने, रॉबर्ट क्लाइव ने जीत लिया था। और उसके बाद में आप देखेंगे कि बंगाल पे उनका नियंत्रण हो जाता है और धीरे-धीरे फिर एक-एक करके वो देश के शेष भाग पे भी धीरे-धीरे कब्जा करना शुरू कर देते हैं। तो आर्थिक व्यवस्था की बात करें तो यहाँ पर मेनली जो लोग थे वो क्या करते थे, कृषि करते थे। लेकिन अंग्रेजों के आने से थोड़े बहुत क्या स्थापित हुए, उद्योग स्थापित हुए।
इन कृषि या उत्पादन में हम कहेंगे तेज़ी आ गई, उत्पादन में तेज़ी आ गई। क्यों? क्योंकि आप सभी को पता है अंग्रेज़ों के द्वारा भारत में सबसे पहले रेल परिवहन की जो है शुरुआत की गई थी और इसके बाद में इससे व्यापार में काफ़ी वृद्धि हुई थी। तो पहली बात तो आप सभी समाज के अंदर अगर हम बात करेंगे तो समाज के अंदर क्या था, तो समाज के अंदर आप बता दोगे कि यहाँ पर विभिन्न जातियाँ थी, जातियाँ थी। इसके अलावा ईसाई धर्म का इतना प्रचार प्रसार नहीं हुआ था, लेकिन फिर भी हम यहाँ पर देखेंगे हिंदू मुस्लिम धर्म थे, काफ़ी जातियाँ थी और इन जातियों के बीच में बहुत ज़्यादा भेदभाव था। ये आप इसके अंदर आप मेंशन कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर है, क्वेश्चन नंबर सेकंड है, जिसमें आपको एक तो प्लासी और दूसरा बक्सर के युद्ध के आधुनिक भारत के नज़र के चरण में एक शुरुआत थी। यानी आधुनिक भारत के लिए एक नई शुरुआत का मतलब यहाँ पर बेसिकली ये था, क्योंकि इन दोनों युद्धों के बाद जैसा कि मैंने बताया, एक तो बक्सर का युद्ध और दूसरा प्लासी का युद्ध, ये दोनों युद्ध आप सभी को याद रखना है। जो बक्सर का युद्ध है ये सत्रह सौ बासठ के अंदर और जो प्लासी का युद्ध है ये सत्रह सौ सत्तावन के अंदर। इसमें अंग्रेजों ने इन दोनों युद्ध के बाद में बंगाल पर अपना नियंत्रण कर लिया और धीरे-धीरे उन्होंने अंग्रेजों ने अपने हिसाब से शासन करना शुरू कर दिया, अपने अधिनियम बनाए या जो भी ब्रिटेन से नियम आता था उन नियमों का वो पालन करके बेसिकली रूल किया करते थे। तो ये ध्यान रखना है आप सभी को, ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है आप सभी के लिए। इसके बाद में नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन आप सभी के लिए आ जाता है कि ब्रिटिश सरकार, देखो एक नया चरण था, आप इसमें रेलवे का निर्माण, रेलवे का निर्माण, इसके बाद में East India Company, East India Company, East India Company का नियंत्रण, ये काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिलता है। थर्ड क्वेश्चन देखेंगे अब, ब्रिटिश सरकार द्वारा बंगाल में लागू किए गए स्थायी बंदोबस्त। आप सभी को बताएँ कि जो बंगाल में स्थायी बंदोबस्त लागू किया गया था वो कौन सा किया गया था, इसे हम बोलते हैं ईस्ट मरारी, ईस्ट मरारी बंदोबस्त। स्थायी बंदोबस्त ये था। ये कहाँ पर की बात हो रही है, ध्यान से देखना है, बंगाल की बात हो रही है। तो आप सभी को पता है कि ये तो आपको बताना है ये क्या है, तो आप, आपने पढ़ा था कि जो वर्धमान एक स्थानीय जमींदार थे, है ना, उनकी ज़मीन नीलाम जब की जा रही थी तो उससे हमें प्रमाण मिले थे। इनकी मुख्य विशेषताओं को बताना है, इस मरारी बंदोबस्त की क्या विशेषता थी और भारतीय समाज पर उसका क्या प्रभाव पड़ा, इसके बारे में बताना है। तो ईस्ट मरारी बंदोबस्त आप सभी को पता है सत्रह सौ बानवे, सत्रह सौ बानवे के करीब में इसे बंगाल में लागू किया गया, पहली बात। दूसरी बात इसके अंदर आपको ये याद रखना है कि ईस्ट मरारी बंदोबस्त जो है इसके अंतर्गत जो अंग्रेजी अधिकारी थे उन्होंने ज़मींदारों से कर निर्धारण कर रखा था, जिसमें उन्होंने ज़मींदारों को ये अधिकार दिए थे कि आप अपनी तरफ से कितना भी कर वसूल सकते हैं, परंतु हमें ये कर एक निश्चित मात्रा में इतना चाहिए। इतना चाहिए का मतलब है कि एक निश्चित मात्रा में कर अंग्रेज़ों को चाहिए होता था और इस बात से कोई मतलब नहीं था कि आप सामने वालों से कितना कर वसूलेंगे।
जो ये ज़मींदार थे, ये किसानों से कर वसूलते थे और कई बारी ज़मींदार जो है वो कर अदा नहीं कर पाते थे। कर अदा करने में एक सूर्यास्त विधि थी, वो बहुत इंपॉर्टेंट थी। यानी एक डे निर्धारण होता था पहले से ही कि भाई इस तारीख तक आप सभी को सूर्य अस्त होने से पहले आपको टैक्स जमा करना है। अगर आप टैक्स नहीं जमा करेंगे तो इसके बाद में आप सभी की ज़मीनें जो है वो नीलाम की जाएगी। लेकिन अगर आप सब अपनी ज़मीनें नीलाम होने से बचाना चाहते हैं तो इसके लिए अंग्रेज़ी अधिकारी अंग्रेज़ी अधिकारियों समझ चुके थे कि ज़मींदार बहुत सारे हथकंडे अपनाते हैं। जैसे तीन चार हथकंडों के बारे में हम बात करेंगे। जैसे जितने भी ज़मींदार थे वो या तो अपनी माता बहनें इनके नाम कर देते थे या अपनी पत्नियों के नाम कर देते थे। दूसरा, कई बार ये फर्जी बिक्री करवाया करते थे और कई बार ये लठैत भी रखा करते थे। इन सब तीनों के बारे में बात करते हैं। तो क्योंकि अंग्रेज़ों ने बात क्या रखा था कि भाई जो जो ज़मीनें महिलाओं के नाम होंगी उन संपत्तियों को हम नीलाम नहीं करेंगे, इसीलिए वो माता बहनें या अपनी बहू के नाम कर देते थे। दूसरी बात, फर्जी बिक्री करवाने का मतलब ये था कि भाई जब भी बिक्री होती थी तो अंग्रेज़ों के द्वारा बिक्री का पूरा आयोजन करवाया जाता था और स्थानीय ज़मींदार जिसकी ज़मीन बिक्री होती थी वो अपने किसी रिश्तेदार, किसी एजेंट या जानकार को भेजकर लंबी लंबी बोलियां लगवाता था और ख़ुद उस ज़मीन को वो खरीद लेता था। इससे क्या होता था कि थोड़ा सा ही पैसा पे करने के बाद में उसे उसकी ज़मीन नीलाम करने से बच जाती थी। दूसरी बात ये थी कि ज़मींदार इस समय एक चीज़ ये भी देखते थे कि कई बारी वो जो बिक्री होती थी ना, वो बिक्री फर्जी करवा दी, यानी लंबी लंबी बोलियां तो लगवाई, लेकिन उस बोली को जब रकम अदा करने की बात आई तो उस स्थानीय ज़मींदार का कुछ पता, उस ज़मींदार का पता ही नहीं जिसने काफ़ी लंबी लंबी बोली लगाई, वो कभी आया नहीं संपत्ति लेने। दूसरी बार फिर बोली लगवाई गई, फिर ऐसा हुआ, ऐसा हुआ, ऐसा हुआ, तो अंत में आकर अंग्रेज भी परेशान होकर उस ज़मीन को उस अंग्रेज़ों को ही बेच देते, उस ज़मींदारी को ही बेच देते थे। इस तरीके से ज़मींदार अपनी ज़मीनों को बचाने में सफल हो जाते थे। इसके बाद में एक कॉन्सेप्ट आपको और याद रखना है, ये भी आपके पेपर में आता है कि इस तमरारी बंदोबस्त में आखिर क्या बात थी ऐसी कि ज़मींदार अपना कर चुका नहीं पाते थे। तो ये माना जाता है कि कई ज़मींदार जानबूझ के अपना कर नहीं चुकाते थे। कई ज़मींदारों का कहना था कि जो कर निर्धारण किया गया था उसकी दर बहुत ज़्यादा थी, इस वजह से कर वो नहीं चुका पाते थे। बाकी हम डिटेल से तो पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह था, आप सभी को पता है ये 10 मई को मेरठ की छावनी, मेरठ की छावनी से स्टार्ट हुआ था 10 मई, 10 मई अठारह सौ सत्तावन में। अब ये पहला स्वतंत्रता संग्राम था क्योंकि इसमें अलग-अलग जो है क्षेत्रों के अलग-अलग नेताओं ने शामिल हुए थे। इसमें समाज का हमारा हर एक तबका, महिलाएं, पुरुष, छोटी जाति, बड़ी जाति, जमींदार, किसान, इवन सैनिक, हर कोई शामिल हुआ था। और आप सभी को ये जानकर बहुत ज़्यादा बात पहुंचेगी, ये थोड़ा आश्चर्यचकित होगा कि अट्ठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हम चाहते तो हम अपनी आज़ादी उन नब्बे वर्ष पहले ही मिल चुकी होती लगभग हमें, लेकिन हमें ये आज़ादी का स्वाद पहले नहीं मिल पाया क्योंकि अंग्रेजों अधिकारियों द्वारा इसमें हमारे जो भी विद्रोही करता थे उन्हें लालच दिया गया और विद्रोही करता केवल अपने लालचों को पूर्ति करने में या फिर एक साथ संगठित ना रह पाए, इस वजह से ये जो विद्रोह है ये सफल ना हो सका। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह था, अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग नेताओं ने अगुवाई करी, जैसे झांसी से जो महारानी लक्ष्मीबाई थी उन्होंने अगुवाई करी, जो है बिहार में आरा उसके आस पास में एक स्थानीय जमींदार थे जिनका नाम था वीर कुंवर सिंह, उन्होंने अगुवाई करी थी। इसके अलावा वाजिद अली शाह जो है उनकी पत्नी जो थी उन्होंने मेरठ में और जो दिल्ली है वहाँ से बहादुर शाह जफर, तो ऐसे बहुत सारे नेता रहे। हालांकि बहादुर शाह जफर काफ़ी अलग तरीका था उनका इस विद्रोह में शामिल होने का, तो लेकिन हम जब डिटेल से इसको पढ़ेंगे तो इसको भी हम डिस्कस करेंगे। तो ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, समकालीन भारत समाज में उप जो उत्पत्ति या उत्पत्ति के आधार पर धार्मिक सुधार जो रीजनल रिफॉर्म्स हैंगे वो कौन-कौन से थे? आप सभी को पता है इसमें आपको आर्य समाज, आर्य समाज, ब्रह्म समाज, जो राजा राम मोहन राय है इनके द्वारा किए गए सती प्रथा के विरोध की बात है, या फिर जो हमारे धर्म के अंदर जैसे महिला पुनर्विवाह अधिनियम है, या फिर इसके अलावा सती प्रथा पे रोक की बात है, तो ये सारे के सारे जो धार्मिक आधार पर है जो रिफॉर्म्स किए गए उन रिफॉर्म्स को आपको इसके अंदर चर्चा करना है। I hope आपको ये क्लियर होगा। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि भारत में हुए कृषक और जनजातीय आंदोलन, कृषक आंदोलन जैसे आप सभी को पता है कि तेलंगाना विद्रोह जिसे मैंने डिस्कस कर रखा है, तेलंगाना विद्रोह, और इसके अलावा आज़ादी से पूर्व भी और आज़ादी के पश्चात भी। इसके अलावा संथाल विद्रोह है, आप सभी को पता है। संथाल विद्रोह के अलावा आप देखोगे तो उड़ीसा वगैरह के क्षेत्रों में कई सारे और भी विद्रोह हुए हैं। तो आप सभी को ये सब विद्रोह बताना है और ये भी बताना है कि राष्ट्रीय आंदोलन की वास्तविक प्रतिबिंब थे ये, यानी जैसे गांधी ने आगे चलकर जो विद्रोह किए उन विद्रोह को या फिर उन आंदोलन को नींव देने में कहीं ना कहीं इनकी भूमिका थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको नरमपंथी और गर्मपंथी में अंतर स्पष्ट करना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन भी आपके पेपर में आता है। अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह है ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने है कि सही मायने में गांधी जी एक राष्ट्रीय नेता थे, तो इसमें गांधी जी का स्वरूप बताना है कि कैसे वो उनमें कोई तड़क भड़क नहीं था, वो एक सामान्य लोगों की तरह रहते थे। इसके अलावा वो आम बोल चाल का इस्तेमाल करते थे, आम लोगों के लिए उन्होंने कई बारी संघर्ष किया है। इन सब चीज़ों को आपको इसके अंदर चित्रण करना है, इसके बारे में ही आप सभी को बताना है। उन्होंने राष्ट्रीय आंदोलन के अंदर स्वाधीनता का प्रतीक चरखे को बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन प्रक्रियाओं की व्याख्या कीजिए जिनके फलस्वरूप उन्नीस में भारत का विभाजन हुआ, तो इसमें प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस, मुस्लिम लीग की मांग और साथ ही साथ में पृथक निर्वाचिका, ऐसी तमाम बातें, या फिर आप सभी को जो कैबिनेट मिशन है इन सब चीज़ों के बारे में आपको बताना है। इसके बाद में नीचे कुछ शॉर्ट नोट है, ये आपको जरूर करना है। सहायक संधि ये इंपॉर्टेंट है, ये भी हम पढ़ाएंगे। चार तरह की शर्तें थी इसमें कि एक जो राजा जो भी इस सहायक संधि को अडॉप्ट करेगा वो किसी दूसरे राजा के साथ या तो युद्ध नहीं कर सकता या फिर उससे मित्रता नहीं कर सकता। अंग्रेजी अधिकारी, दूसरा पॉइंट है, अंग्रेजी अधिकारी जो है वो क्या करेगा, वो अंग्रेजी अधिकारी जो है वो हमेशा दरबार में रहेगा, उसका खर्च जो है वो राजा को देना पड़ेगा। राजा अपनी सेना नहीं रख सकते, सेना भी अंग्रेजों की सेना रखनी होगी और उस सेना का खर्च भी देना पड़ेगा। और अगली बात क्या है कि शासन के जो नियम कायदे कानून है वो धीरे धीरे अंग्रेजों के अकॉर्डिंग ही चलते थे। नील आंदोलन क्या था जिसमें गांधी द्वारा चलाया गया था इंडिगो का आंदोलन, इसमें भारत के संविधान की प्रमुख धाराएं इसका वर्णन करना है। तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं, आई होप आपको ये क्लियर होंगे। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर करें, हमारी वीडियो को अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर करें। बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ वेरियस लिंक है, अगर आप लोग हमारे तक नहीं जुड़े हैं तो आप जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम पर भी आप जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम पर अब लगभग अभी 1200 लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं, अगर आप लोग जुड़ेंगे तो हमें और अच्छा लगेगा। बाकी मिलते हैं हम आप सभी से अपनी अगली वीडियो में। JAI HIND, JAI BHARAT.